Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज इन हिंदी मीडियम जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज मिलेंगे। प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में, ऑर्गेनाइज वे में, तो कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, तो खूब धमाकेदार तरीके से प्रैक्टिस भी करते रहिएगा। E-बुक्स और E-Notes के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात ही नहीं बनती है। सो, फाइनली हम आ गए हमारे चैप्टर थर्ड में, जिसके बारे में हम जानेंगे कि क्या-क्या पॉइंट्स हैं। तो हम देखेंगे चैप्टर का ओवरव्यू और चैप्टर का बेसिक introduction. भाई बट चैप्टर क्या है, कितना इंटरेस्टिंग, कितना प्यारा कृषि प्रधान चैप्टर, यानी agriculture से रिलेटेड हमारा चैप्टर है। agriculture क्या है, किस कितने टाइप्स के होते हैं, ये सब हम जानेंगे इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर। तो चलिए चलते हैं। ठीक है, topics to be covered. Topics क्या क्या कवर होने वाले हैं। फार्म सिस्टम, फार्म मतलब फार्मिंग का सिस्टम है, किस किन तरीके से होती है, क्या प्रॉपर प्रोसीजर चलता है, हमें पता होना चाहिए ना। हम पढ़ेंगे agriculture के अंदर, agriculture का चैप्टर, तो फार्म सिस्टम कैसा होता है हम प्रॉपर इनको समझेंगे इस पर्टिकुलर टॉपिक में। देन हम देखेंगे टाइप्स ऑफ फार्मिंग, भाई कितने टाइप्स की फार्मिंग होती है, सबसिस्टेंस फार्मिंग होती है, है ना, या कमर्शियल फार्मिंग होती है, उनके भी जो है सब टाइप्स पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से समझेंगे कौन सी कौन सी क्रॉप्स किस जो है फार्मिंग के अंदर पाई जाती है, कहाँ कहाँ जो है फार्मिंग होती है, कौन से कौन से पर्टिकुलर रीजन या स्टेट या कह सकते हैं कौन सी कौन सी सॉइल्स यूज़ की जाती है, कौन सी कौन सी सॉइल में कौन सी क्रॉप्स लगती हैं, तो पूरी अंदर की जो इन्फॉर्मेशन है कि कैसे क्या सब होता है, तो हम ये जानेंगे टाइप्स ऑफ फार्मिंग के अंदर। ठीक है, चलिए agriculture डेवलपमेंट, भाई agriculture कृषि के डेवलपमेंट के लिए क्या बात है, कैसे विकास हो रहा है, प्रॉपर तरीके से क्या जो है चीज़ें मिल रही हैं agriculture के लिए, जो है मिलती हैं या नहीं, अवेलेबल है या नहीं। बोलते हैं ना किसानों के लिए भी ऐसी सुविधाएं, ऐसी स्कीम्स लाई जाए कि उनके डेवलपमेंट या उनकी जो किसानी की डेवलपमेंट के लिए है या नहीं, उनकी अर्निंग चल पा रही है या नहीं, कैसे प्रॉपर चीज़ें होती है एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट के अंदर हम पढ़ेंगे। देन हम पढ़ेंगे दो टाइप के एग्जाम्पल हम देखेंगे, दो टाइप के हम अप्रोचेज या कह सकते हैं दो देशों के बारे में जानेंगे अलग अलग तरीके से। जैसे अगर इंडिया का फार्म है तो वहाँ क्या दिन भर की जो दिनचर्या रहती है, कैसे फार्मिंग होती है, क्या क्या अवेलेबिलिटी रहती है, वो इंडिया के एग्जाम्पल के अंदर देखेंगे। देन हम देखेंगे फार्म इन द यूएसए, अगर यूएसए के अंदर का फार्म है तो वहाँ पे क्या होगा, कैसी चीज़ें रहेंगी, इंडिया और यूएसए की जो फार्मिंग सिस्टम है कितना फ़र्क आता है कितना नहीं, वो हम इनमें समझेंगे। देन हम आएंगे अपने फेवरेट ncert सॉल्यूशंस में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम और टेस्ट के लिए। देन फिर होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग रहता है, जल्दी जल्दी आपको चीज़ें याद होती हैं, मज़ा भी आता है। देन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ में बहुत ही अच्छा सा जो और अच्छे से आपको जो अगर कुछ भूल भी रहे हो तो पूरा कंप्लीट कराने के लिए मैं कराऊंगी आपको पूरा वन शॉट रिवीजन, पूरा कंप्लीट चैप्टर का रिवीजन। तो ये है स्ट्रेटजी, ऐसी स्ट्रेटजी मेरी रहेगी, आपको बहुत अच्छे से पढ़ने में हेल्प होगी। ठीक है, चलिए देन हम introduction से स्टार्ट करते हैं। Introduction में क्या है देखते हैं। Gurpreet, Madhu and Tina were walking through the village where they saw a farmer tilling land. मतलब भाई क्या देखा था उन्होंने, अ फार्मर टिलिंग, टिलिंग लैंड, जोत रहा था, खेत को जोत रहा था, लैंड को जोत रहा था, खोद रहा था, ठीक है। किसने देखा ये? गुरप्रीत ने देखा, माधव ने देखा एंड टीना ने देखा, जब वो एक विलेज के पास से गुजर रहे थे कि फार्मर क्या कर रहा था, टिलिंग लैंड, लैंड की जुताई या खुदाई कर रहा था। The farmer told them that he was growing wheat and had just added manure to the soil to make it more fertile. अब उन्होंने पूछा होगा या उन्होंने देखते हुए जा रहे होंगे, तो फार्मर ने भी देखा होगा कि ये लोग बहुत ही ज़्यादा वो है इंटरेस्टिंग वे में, क्यूरियस वे में देख रहे हैं कि आखिर मैं ऐसा क्या कर रहा हूँ, क्योंकि बच्चे हैं, बच्चे क्या होते हैं, लिटिल साइंटिस्ट जैसे कि आप हैं, तो क्या देख रहे हैं वो, और क्या देख रहे हैं कि भाई फार्मर जो है जुताई कर रहा है, खुदाई कर रहा है लैंड में। तो फार्मर अब उन्हें बता रहा है कि वो क्या कर रहा है, वो वीट को ग्रो करने की तैयारी कर रहा है। मतलब अब वो उसमें क्या उगाएगा, वीट की फसल उगाएगा, है ना, गेहूं की फसल उगाएगा। तो क्या कर रहा है वो साथ में प्रोसेस के मैन्योर वगैरह ऐड कर रहा है, ठीक है। मैन्योर ऐड किया जाता है ताकि जो सॉइल है और अच्छे से फर्टाइल हो, तो जो है अनाज के लिए जो फसल उगेगी उसके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए, फसल अच्छे तरीके से उगे। तो उस पर्टिकुलर सॉइल को फर्टाइल करने के लिए मैन्योर ऐड कर रहा है, किसके लिए, वीट की फसल के लिए, ठीक है। He told the children that the wheat would fetch a good price in the mandi from where it would be taken to factories to make bread and biscuits from the flour. देखिए क्या है वो चिल्ड्रन को और क्या-क्या चीज़ें बता रहा है कि जब वीट जो होगा बहुत अच्छी मात्रा में निकलेगा तो वीट के थ्रू क्या करेगा, वो बेचेगा बाहर जाके, मंडी में जाके बेचेगा। मंडी होती है सब्जी मंडी, तो वहाँ पे वो वीट बेचेगा गुड प्राइस, अच्छी प्राइस में। वीट को क्या करेगा भाई, अच्छी प्राइस में वीट को बेचेगा, ठीक है। फिर वो वीट जो है फैक्ट्रीज में जाएगी। कहाँ जाएगी, फैक्ट्रीज में जाएगी। और जब वीट फैक्ट्रीज में जाएगी, जो वीट फ्लोर जो ऐसा बनेगा, उसका आटा बनेगा, तो उससे क्या बनेगा, वीट के आटे से, गेहूं के आटे से क्या क्या बन सकता है, ब्रेड बनेगी और बिस्किट्स बनेंगे, और भी चीज़ें रहती हैं बट ब्रेड एंड बिस्किट्स बनेगी। तो ऐसा वो बता रहे हैं बच्चों को कि मैं ये जुताई इसलिए कर रहा हूँ कि जो लैंड में, जो सॉइल में मैं मैन्योर डाल रहा हूँ, क्योंकि वीट की मैं फसल लगाऊंगा, वीट की खेती करूंगा, गेहूं की खेती करूंगा, तो उसके लिए जो है सॉइल फर्टाइल हो जाएगी, तो बहुत अच्छा रहेगा। देन मैं वो जो वीट है वो मंडी में बेचूंगा ताकि मुझे अच्छी अर्निंग हो, मुझे अच्छा पैसा मिले। देन वो वीट जाएगा कहाँ, फैक्ट्रीज में। फैक्ट्रीज में जाने के बाद क्या होगा, उससे बनेगा जो उसके फ्लोर से क्या क्या बनेगा, फ्लोर से बनेगा ब्रेड और बिस्किट्स। क्या बनेगा, ब्रेड और बिस्किट्स। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ना, यहाँ पे देखिए वो ऐसे वीट है, ये फसल लगी हुई है, यहाँ पे, अ, पूरा जमा है इसका फ्लोर। तो ये बच्चे चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं कि यार क्या है, कौन कौन, हरप्रीत, माधव एंड टीना, तो ये बता रहे हैं, उन्हें आंसर कर रहा है, ठीक है। ओके, चलिए आगे चलते हैं।
Transformation from a plant to a finished product involves three type of economic activities. कोई भी रॉ मटेरियल छोटी सी स्टार्टिंग से लेके फाइनल प्रोडक्ट तक होने तक तीन प्रोसेस होती है। क्या बोला है? एक प्लांट से लेके फिनिश प्रोडक्ट, एक सिंपल प्लांट जो हम बोलते हैं ना खेतों में अनाज बोई जा रहे हैं, फसलें लगाई जा रही हैं, उन फसलों से लेके उनको उगाने तक से लेके उसको फिनिश प्रोडक्ट, मतलब जो प्रोडक्ट हम यूज़ कर सके प्रॉपरली, वो कवर वो कवर करता है तीन प्रोसेस, तीन इकोनॉमिक एक्टिविटीज उसके अंदर आती है। कौन सी कौन सी आती है? प्राइमरी एक्टिविटी बोलते हैं, सेकेंडरी एक्टिविटी बोलते हैं एंड टर्शरी एक्टिविटी बोलते हैं। पर मैम ये क्या होता है? डोंट वरी, कोमल मैम आपको समझाएगी। मतलब किससे क्या तक पहुंचाना है। जैसे एक प्लांट है, प्लांट प्राइमरी चीज़ हो गई, बट अब उसको फाइनल प्रोडक्ट में जिसको हम यूज़ करेंगे, है ना, गेहूं हम लेंगे, गेहूं को हम पीसेंगे, रोटी वोटी बनाएंगे या बिस्किट ब्रेड जो भी बनेगी, तो प्लांट से लेकर फाइनल प्रोडक्ट तक के बीच में तीन चीज़ें कवर करता है ये। पहले प्राइमरी एक्टिविटी कवर करेगा, then secondary activity, then tertiary activity. But ये होता क्या है तो चलिए देखते हैं। Primary activities. Primary activities include all those connected with extraction and production of natural resources. मतलब जो नेचुरल रिसोर्सेज से हमें मिलती है डायरेक्टली, जो हमें बिल्कुल प्रकृति से मिलती है, वो आती है प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर। जैसे ये जो फिश है ये बिल्कुल प्राकृतिक तौर पे हमें मिले हैं, प्लांट से प्राकृतिक तौर पे मिले हैं, हमने कुछ नहीं किया, तो ये हमारा सबसे पहला एक्टिविटी प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर आएगा। ठीक है, पहले देख लेते हैं जैसे एग्जाम्पल में क्या क्या हो गया। agriculture हो गया, फिशिंग हो गई। agriculture मतलब agriculture नेचुरल जो फसलों से बन रहा है, हो रहा है agriculture. फिशिंग नेचुरल नेचर से मिली है फिश, ठीक है, हमने कोई बनाई है उसको मॉडिफाई थोड़ी किया है। Then gathering are good example, मतलब गैदरिंग वगैरह मतलब इकट्ठा करना, कोई भी जो है सामान वगैरह उसको गैदर करना, जो भी नेचुरल प्रोडक्ट्स की बात की जाए, नेचुरल चीज़ों की बात की जाए जो नेचर से मिली उनके गैदरिंग, ये सब क्या हो जाता है, ये प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर आ जाती है। तो क्या क्या चीज़ें, primary activities include all those connected with extraction and production of natural resources. जो किन से रिलेटेड है, नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करना, निकालना, या क्या करना, उनका प्रोडक्शन करना, उनका उत्पादन करना। तो ये क्या आता है, प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर आता है, पहली एक्टिविटी के अंदर आता है। तो agriculture क्या है, जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं वो है primary activity. Fishing primary activity, उनको गैदर करना, चीज़ों को गैदर करना, ये क्या है, प्राइमरी एक्टिविटी। तो ये क्या है, good examples of primary activity, जो सबसे पहले नंबर पे होती है, जो नेचर को एक्सट्रैक्ट करके या प्रोड्यूस करके बनाई जाती है। ठीक है, चलिए then secondary activity. Secondary activities are concerned with the processing of these resources. Manufacturing of steel, baking of bread and weaving of clothes are the examples of this activity. मतलब जो नेचर से चीजें मिली है, ठीक है, जैसे क्या हो गया एग्जाम्पल ये हमने स्टील जमीन से खोद के निकाला हुआ है, ठीक है, या बेकिंग ऑफ ब्रेड, ब्रेड किससे बन गई, वीट फ्लोर से बन के आई, ठीक है, नेचर से हमें जो है वीट मिला है, मतलब हमने फसलें जो है नेचर, जो नेचर से ही आई है ये चीज़ें, फिर वो ब्रेड बनी। अब क्या है, ब्रेड को बेक किया जा रहा है, है ना, या तो स्टील को मैन्युफैक्चर किया जा रहा है, ठीक है, साथ में क्या हो रहा है, क्लोथ को वीव करा जा रहा है, उनको सिला जा रहा है। तो ये जो दूसरे लेवल की चीज़ें हो रही जो सेकंड उस पर आएगी, पहले तो नेचर से मिल गई, उनका प्रोडक्शन हो गया, उनका मैन्युफैक्चर हो गया, मतलब प्रोडक्शन हो गया, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड लेवल पे आई, उनकी मैन्युफैक्चरिंग वगैरह चल रही है ना, उनकी उनकी सिलाई कर रही है, उनमें थोड़े चेंजेस हो रहे हैं, तो ये क्या है, ये सेकेंडरी लेवल की एक्टिविटी सेकेंड पोजीशन पे आएगी। तो secondary activities are concern with the processing of these resources. Processing होती है, मतलब जो नेचर से रिसोर्स मिली है ना, अब उनकी प्रोसेसिंग होती है, है ना, जो उनमें प्रोसेसेस चलती, मैन्युफैक्चरिंग चलता है, उनमें बदलाव चलता है, उनको चेंज किया जाता है, उनका जो रियल फॉर्म है उसको चेंज करके कुछ फिनिश प्रोडक्ट ले बना बनाया जाता है। तो जो बीच की प्रोसेस चलती है, जो पहले नेचर से मिला रॉ मटेरियल जैसे समझ लीजिए, फिर जो बीच की प्रोसेस चल रही है इसमें मैन्युफैक्चरिंग वगैरह हो गया, ठीक है, तो ये किसके अंदर आ गई, ये आपकी आ गई सेकेंडरी एक्टिविटी के अंदर, ठीक है। जैसे यहाँ पे बेक हो रहे हैं बिस्किट्स वगैरह, वीट का जो वीट तो नेचर से मिला है ना, जो मतलब वीट का जो फसल है वो नेचर से मिली है, है ना, तो ये सब क्या स्टील, ये सब इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग चल रही है, साथ में बेक हो रहे हैं जो ब्रेड वगैरह आप कह लीजिए, तो ये क्या है, ये प्रोसेसिंग चल रही है, ये बीच का पार्ट है, ये सेकेंड पार्ट है। अभी ये फिनिश प्रोडक्ट में नहीं बन के आया है, अभी प्रॉपर हमें कंज्यूम करने के लिए नहीं मिला है, अभी प्रोसेसिंग चल रही है, तो ये क्या है, सेकेंडरी एक्टिविटी है, ठीक है। चलिए tertiary activity, tertiary activities provide support to the primary and secondary sectors through services. देखते हैं कैसे ट्रांसपोर्ट हो गया, ट्रेड हो गया, banking, insurance and advertise advertising are examples of tertiary activities. मतलब कैसी एक्टिविटीज वो क्या करती हैं, जो प्राइमरी प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर्स को असिस्ट करती हैं, उसको हेल्प करती है। जैसे बिस्किट्स वगैरह बेक कर लिया, वीट वगैरह हम लेकर आ रहे हैं, तो असिस्ट कैसे हो रही है, मतलब हम ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं ना, अगर हमने बिस्किट्स बेक कर लिए, ब्रेड बेक कर लिया, स्टील का मैन्युफैक्चरिंग कर लिया, अब उन्हें फाइनल जो पहुंचाने तक, मार्केट में पहुंचाने तक, है ना, या उनको यूज़ करने लायक बनाने तक तो ट्रांसपोर्टेशन चाहिए ना, बस गाड़ी घोड़ा चाहिए ताकि पहुंचा के ले जाए। तो ये क्या कर रही है, प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटी को हेल्प कर रही है फाइनल जगह पे पहुंचाने के लिए। तो जैसे ट्रांसपोर्ट हो गया, ट्रेडिंग हो गई, सामान को बेचना हो गया, ठीक है, बैंकिंग से रिलेटेड काम हो गए, इंश्योरेंस हो गया, तो ये चीज़ें जो प्रोडक्ट बन चुके हैं उनको असिस्ट करने का काम करी, उनका इंश्योरेंस हो गया, उनका बैंक टर्म्स हो गया, या उनकी एडवर्टाइजमेंट हो गया, एडवर्टाइजमेंट करेंगे, है ना, उनका दिखाएंगे जो है तभी तो जाके लोग खरीदेंगे, वो चीज़ें कंज्यूम होगी। वीट वगैरह बिस्किट तो बन गए, बट अब उनका एडवर्टीजमेंट होगा, तो ये क्या हो रहा है, ये असिस्ट कर रहा है, ठीक है, एडवर्टाइजिंग हो रहा है, तो ये क्या है, असिस्ट कर रहा है। तो ट्रांसपोर्ट हो गया, ट्रेड हो गया, बैंकिंग, इंश्योरेंस, ये किसके अंदर आ गया, टर्शरी सेक्टर। और टर्शरी सेक्टर क्या करती है, प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटी को असिस्ट करती है, हेल्प करती है, ठीक है। जैसे ये देखिए बैंक में पैसा वैसा जमा है, या ये जो है मैनु ये प्रोडक्ट्स हैं, इसके अंदर हो सकते हैं बॉक्स के अंदर प्रोडक्ट्स हैं, तो ये ले जाके फाइनल इन्हें ट्रांसपोर्ट करेंगे, ठीक है, ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, जहाँ इन्हें बेचा जाएगा तो लोग कंज्यूम करेंगे, फाइनल प्रोडक्ट को कंज्यूम करेंगे तो उनके काम आएगा, ठीक है।
पहली एक्टिविटी में तो हमने बना लिया, प्राइमरी तो हमें नेचर से मिल गया, सेकेंडरी में हम उस पर मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, अब उसमें बीज की प्रोसेसिंग चल रही है। देन जब वो फाइनल बन गया तो क्या होगा, लोगों तक पहुंचाना है ना, या बैंक वगैरह इंश्योरेंस करवाना है ना, तो ये सब किसके अंदर आ जाएगा, टर्शरी सेक्टर के अंदर आ जाएगा। तो ठीक है, तीन टाइप की एक्टिविटी होगी, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी। ठीक है, प्राइमरी में जो नेचर से मिला है एक्सट्रैक्ट करके, ठीक है, प्रोडक्ट करके, प्रोडक्शन करके, तो भाई नेचर वाली चीज़ें हो गई, प्राइमरी एक्टिविटी हो गई। दूसरे की बात की जाए सेकेंडरी एक्टिविटी, सेकेंडरी एक्टिविटी के अंदर क्या आ जाएगा भाई, मैन्युफैक्चरिंग हो जब इन चीज़ों की, और जब फाइनल में क्या हो जाएगा, फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा तो उन्हें लोगों तक पहुंचाना है ना, उनका ट्रांसपोर्ट करना जरूरी है, उनका ट्रेड करना जरूरी है, तो ये क्या हो गई, टर्शरी एक्टिविटी, जो प्राइमरी और सेकेंडरी को असिस्ट करती है, हेल्प करती है। ठीक है, चलिए, agriculture is a primary activity. हम चैप्टर क्या पढ़ रहे हैं, agriculture. तो agriculture क्या है, हमने जो है एग्जाम्पल्स में देखे थे ना, agriculture क्या है, agriculture है प्राइमरी एक्टिविटी। ठीक है, नेचर से जो बन रही है, जो नेचर का चीज़ों का प्रोडक्शन हो रहा है, जो नेचर से बन रही है, एक्सट्रैक्ट होके बन रही है, वो क्या है, agriculture जो है primary activity. It includes growing crops, fruits, vegetables, flowers and rearing of livestock. ये सब जो फ्रूट्स फ्लावर्स ये जो है नेचर से मिले हैं, ये हमने नहीं बनाए हैं, तो इन्हीं पे, इन्हीं का agriculture करना या लाइव स्टॉक को पालना, लाइव स्टॉक मतलब गाय भैंस बकरी, इन जो कैटल्स को, इनको पालना, ये सब क्या है, नेचर, जो नेचुरल से मिली हुई चीज़ है, नेचर से मिली हुई चीज़ है, नेचुरल है, तो ये किसके अंदर आएगी, ये प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर आएगी। ठीक है, तो agriculture क्या है, प्राइमरी एक्टिविटी है, जो क्या क्या इंक्लूड करती है अपने अंदर, भाई अनाज उगाना, फ्रूट्स को लगाना या वेजिटेबल्स को लगाना, फ्लावर, फ्लावर्स वगैरह लगाना, ठीक है, या लाइव स्टॉक को रियर करना, ये सब किसके अंदर आएगा, ये सब agriculture के अंदर आएगा। और agriculture क्या है, फटाफट कमेंट में लिखिए agriculture क्या है। ठीक है, in the world 50% of persons are engage in agricultural activity. भाई वर्ल्ड में कहा जाए, देश की बात मतलब दुनिया की बात की जाए तो 50%, 50% लोग किस एक्टिविटी में एंगेज हैं, एक्ट जो है agriculture एक्टिविटी। फिर भी हम बोलते हैं ना इतना ज़्यादा मॉडर्न है या नहीं, अभी भी जो हमारा भारत है या हम दुनिया कहेंगे कृषि प्रधान है, agriculture एक्टिविटी चलती है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड में अभी भी 50% जो है पर्सन किस चीज़ में एंगेज है, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी में एंगेज है, agriculture का काम कर रहे हैं। Two third of Indians, Indians India's population is still dependent on agriculture. अगर इंडिया इंडिया की पॉपुलेशन की बात की जाए, भारत की जनता की बात की जाए, तो टू थर्ड, टू थर्ड किसमें एंगेज हैं भाई, जो एंगेज हैं या डिपेंड है agriculture में, किसमें डिपेंड है, कृषि करने में डिपेंड है। कृषि प्रधान देश है हमारा भारत, इसमें कोई शक नहीं है। तो आज ये आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसा क्यों है। जैसे दिख रहे हैं इस टाइप की ऐसी फसलें लगी हैं, है ना, ये लगा हुआ है, ये को कौन सी फसल है, कमेंट करके बताओ, समझ में आ रही है कौन सी, मुझे फटाफट कमेंट करके बताइए। तो इस टाइप का agriculture, ये फार्मिंग ये चल रहा है, तो आप देख सकते हैं, आपको समझ में आ गया होगा। तो 50% जो है वर्ल्ड का है, और अगर इंडिया की बात की जाए तो इंडिया का है 2/3, इंडिया का बा, बात की जाए तो इंडिया में है 2/3। ठीक है, Favourable topography of soil and climate are vital for agricultural activities. भाई फेवरेबल टोपोग्राफी, वहाँ जगह कैसी है, लैंड का एरिया कैसा है, ठीक है, सॉइल मतलब मिट्टी उपजाऊ है या नहीं, फर्टाइल है या नहीं। बोलते हैं ना काली मिट्टी में ये फसल उगेगी, लाल मिट्टी में ये फसल उगेगी, एलुवियल, एलुवियल सॉइल में ये फसल उगेगी। क्यों? क्योंकि मिट्टी रिलेट कर पा रही है, मिट्टी उस पर्टिकुलर फसल के लिए अच्छी है या नहीं है। अगर हम कपास उगा रहे हैं, राइस उगा रहे हैं, वीट उगा रहे हैं, तो मिट्टी उसको उगाने के लिए केपेबल है या नहीं, मिट्टी उस, उस फसल के लायक फर्टाइल है, अच्छी है या नहीं, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालती है, ठीक है। क्लाइमेटिक कंडीशन हो गई, गर्म जो है क्लाइमेट है या ठंडा इलाका है या बिल्कुल ही बर्फबारी होती है या बारिश होती है, तो वो इलाके क्लाइमेटिक कंडीशंस भी इम्पैक्ट करती है किसमें, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में। तो कौन-कौन जो है वाइटल रोल प्ले करते हैं, एक टोपोग्राफी हो गई, किसकी, सॉइल की टोपोग्राफी, दूसरा क्लाइमेट, दूसरा क्या हो गया, क्लाइमेट। ये किसको इम्पैक्ट डालता है, जो है एग्रीकल्चरल एक्टिविटी को, कि वहाँ का मौसम कैसा है, तापमान कैसा है, मतलब जलवायु कैसी है। दूसरा सॉइल की टोपोग्राफी कैसी है, सॉइल किस लायक है, अगर वो फसल के लायक वो सॉइल है तो उगाया जाएगा, अगर नहीं है तो दिक्कत हो सकती है, वो फसल वहाँ नहीं उपजाऊ हो पाएगी, अच्छी हो पाएगी, ठीक है। The land on which the crops are grown is known as arable land. ऐसी लैंड, ऐसी जगह, ऐसा जो है धरती भूमि कह लीजिए, जहाँ पे क्या होता है, क्रॉप्स उगती है, जो जहाँ पे अनाज वगैरह उगाए जाते हैं उन्हें बोलते हैं एरेबल लैंड। क्या बोलते हैं उन्हें, फटाफट कमेंट में लिखो क्या बोलते हैं उन्हें, अरेबल लैंड। जहाँ पे क्या करा जाता है, अनाज उगाए जाते हैं, क्रॉप्स ग्रो होती है, उन्हें कहते हैं अरेबल लैंड, ठीक है। The word agriculture is derived from Latin words ager और agri, meaning soil and culture meaning cultivation. देखिए agriculture हम पढ़ रहे हैं, agriculture chapter है, तो उसके बारे में थोड़ा ये जान ले कि वर्ड मिला कहाँ से, ठीक है। ये वर्ड कहाँ से मिला, लैटिन से मिला, लैटिन वर्ड है, लैटिन से मिला, ठीक है, जिसको बोलते हैं एगर और एग्री, एगर और अग्री, ठीक है। मीनिंग उसका मतलब क्या हो गया, सॉइल मिट्टी, और कल्चर, कल्चर तो आपने सुना ही, कल्चर है ना, वैल्यूज ट्रेडिशंस, उस टाइप का कह सकते हैं हमारा जो कल्चर है, ठीक है। तो इसका मीनिंग क्या हो गया, कल्टीवेशन। क्या हो गया इसका पूरा मीनिंग, इसका मीनिंग पूरा बनके हो गया कल्टीवेशन, ठीक है। agriculture का जो हमने देखा लैटिन में क्या मतलब है, एगर और एग्री, और जिसका मतलब होता है सॉइल और कल्चर, जिसको मिला के क्या हो गया, कल्टीवेशन। हम करते हैं ना सॉइल जो है कल्टीवेशन, agriculture, कल्टीवेशन, इरिगेशन, ये सब हम जो पढ़ते हैं, तो ये सारा इसका ये वर्ड यहाँ से मिला है, एगर और एग्री से जो है लैटिन वर्ड। जैसे हम यहाँ मैप में देखेंगे ना तो world distribution of arable land, मतलब अरेबल लैंड मतलब ये जो ग्रीन ग्रीन है ना यहाँ पे, ये जो ग्रीन है यहाँ पे, इसका मतलब जो ग्रीन कलर से आपको दिखेगा एरिया, ये एरिया हो गया, ये छोटे छोटे ये एरिया हो गए, है ना, ये सारे, ये सब सब, ये सब क्या है, अरेबल लैंड। और इंडिया देखिए, ये तो इंडिया है, इंडिया का तो लगभग पूरा जो है कवर है क्रॉप, मतलब यहाँ पे अरेबल लैंड है ना, क्रॉप्स ग्रो होती है, अनाज लगाए जाते हैं, यानी कृषि होती है, यानी क्या होता है, agriculture होता है। तो काफ़ी ज़्यादा ग्रीन ग्रीन आपको दिख रहा है, और ग्रीन मतलब अरेबल लैंड, अरेबल लैंड मतलब जहाँ पे क्रॉप्स ग्रो होती है, अनाज उगाई जाती है। अगर अनाज उगाए जाते हैं यानी agriculture का काम हो रहा है, इसीलिए कहा गया था कि 50% ऑफ द वर्ल्ड के जो लोग हैं किसमें एंगेज हैं, फार्मिंग में, agriculture करने में। और इंडिया का तो आप देख रहे हैं 2/3 जो है लोग इसी में एंगेज है agriculture के काम में। तभी भारत को कहा जाता है कि एक कृषि प्रधान देश है। आई होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, तो फटाफट लाइक का बटन दबा दीजिए। चलिए, सो, इसी के साथ जो है आपका चैप्टर का इंट्रो एंड होता है। आई होप आपको ये जो एक्टिविटीज़ ये तीन टाइप की समझ में आई होगी और आपको आगे बहुत हेल्प करेगी। जो कन्फ्यूजन था वो एंड हो गया होगा कि भाई ये प्राइमरी, टर्शरी, सेकेंडरी क्या है, कभी अगर सुना भी होगा तो अब आपको समझ में आ गया होगा। इसी के साथ आपकी वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं, एप्लीकेशन पे देख सकते हैं, वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये कुछ हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि 100% फ्री आपको अवेलेबल है, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course और स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज आपको अवेलेबल हैं। आप भाई Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जो Magnet Brains Hindi medium channel है उसको भी देखें, वहाँ पर आपको बहुत नॉलेजेबल, बहुत अच्छे अच्छे इंटरेस्टिंग फैक्ट वाले शॉर्ट्स और वीडियोस मिलेंगे। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सअप। भाई ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि थर्ड चैप्टर जो है स्टार्ट हो चुका है। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.